आज का जो वीडियो है वो है BSSC third CGL 2022 exam date से रिलेटेड, जिसका कि आप लोग बहुत मतलब एक वीक से बहुत ज़्यादा हंगामा हो रहा है, बहुत सारे वीडियो डेली अपलोड हो रहे हैं कि एग्जाम डेट बढ़ रहा है, कोई कह रहा है कि नहीं बढ़ेगा, 26-27 को ही होगा। इसी का कन्फ्यूजन दूर करने के लिए आपको ये वीडियो दे रहे हैं हम। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। इसमें आपके जो भी डाउट्स हैं, सबसे पहले तो एग्जाम डेट का, क्या डेट बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, अगर कोई कहता है बढ़ेगा तो उसका क्या लॉजिक है, क्या सच्चाई में बढ़ेगा कि बस ऐसे मनगढ़ंत बातें बना के व्यूज लाया जा रहा है। अगर एग्जाम 26-27 को होता है तो आपका एडमिट कार्ड कब तक आएगा, सारी चीज़ों के बारे में आपको इस वीडियो में पता चलने वाली है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए। चैनल पे नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे कि आगे आने वाली सारी वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि जो लास्ट अपडेट जो था इनका वो 9/9/2022 यानी कि 9 सितंबर को ही था, जिसमें कि इन्होंने स्टेटस और कैलेंडर इन्होंने अपडेट किया था, उसके बारे में बताया था इस नोटिस में। और ये नोटिस हम लोग खोल के देख लेते हैं क्या है इस नोटिस में। देखिए, ये था वो नोटिस जिस जिस कारण से हमें पता चला था कि हमारा जो एग्जाम है बीएसएससी का थर्ड सीजीएल वो है 26 और 27 नवंबर 2022 को, ठीक है। और आज हो गए हैं 6 तारीख, ठीक है, यानी कि 20 दिन अभी भी बचे हुए हैं हमारे पास। अब डेली यूट्यूब पे कुछ ना कुछ वीडियो अपलोड हो रहा है। लोग कह रहे हैं कि 26-27 को नहीं होगा, कुछ कह रहे हैं कि हो जाएगा, कुछ मतलब अलग-अलग तरीके के ज्ञान यहाँ पे डेली अपलोड हो रहा है और आप लोग उसको देख के कंफ्यूज हो रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहली चीज जो बात करने वाले हैं वो है एग्जाम डेट के बारे में। बात करते हैं एग्जाम डेट की। जैसा कि एसएससी यानी बिहार एसएससी का जो ट्रैक रिकॉर्ड है पिछले कई सालों से, ये कभी भी आपका एक नोटिस पे आपका एग्जाम नहीं लेता है। आप चेक कर लीजिए, कई सालों से इनका यही रवैया रहा है कि कभी भी टाइम टू टाइम एग्जाम नहीं हुआ। लेकिन इस बार यानी 2022 का अगर आप सिर्फ रिकॉर्ड देखते हैं तो बहुत सारे एग्जाम एकदम टाइम टू टाइम भी हुए हैं। तो यहाँ पे आप लोग परेशान होने की कोई भी बात है ही नहीं। अगर 26-27 को आपका एग्जाम होता है तो अच्छी बात है। आप इतना परेशान क्यों हो रहे हैं कि डेट बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा? आप तो इस डेट को लेके चलिए ना।
आप तो ये मान के चलिए कि नोटिस आ गया, नोटिस अगर दिया गया है कैलेंडर में कि 26-27, तो हम तो 26-27 के लिए रेडी हैं। डेट बढ़ने से क्या होगा ये बताइए आप मुझे। आप वीडियो देख रहे हैं, किसी के भरोसे में आपने समझ लिया कि हाँ अब तो एग्जाम जनवरी में होगा या दिसंबर लास्ट में होगा, आप निश्चिंत घोड़ा बेच के सो गए। घोड़ा बेच के सोने से आपका रिजल्ट भी घोड़े में चला जाएगा, आपका रिजल्ट बिल्कुल नहीं होने वाला। आप ये मान के चलिए कि मेरा जो एग्जाम है वो 26-27 को है, हम तैयार हैं पूरी तरीके से। अगर किसी कारणवश आपका एग्जाम नहीं होता है 26-27 को, डेट आगे बढ़ता है तो अच्छी बात है, आपको तैयारी का और मौका मिल जाएगा। लेकिन आप पहले से सोच के अगर बैठ जाते हैं 26-27 को एग्जाम नहीं है और 26-27 को हो गया आपका एग्जाम, तो आपके तो लगने वाले हैं, ठीक है। अब एग्जाम होगा कि नहीं होगा ये भी आपको एक थोड़ा सा हिंट दे दे, क्योंकि एग्जैक्ट किसी को भी पता नहीं है, ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। जो बोलते हैं ना सूत्र, सूत्र कुछ नहीं होता, हमारे विश्वस्त सूत्रों से पता चला है। ये न्यूज चैनलों के चोंचले होते हैं जो सारे जो यूट्यूब वाले हैं उन्होंने पकड़ रखा है, हमारे सूत्रों ने बताया। कौन सा सूत्र होता है भाई ये बताओ मुझे, सब ड्रामेबाजी वाले बातें हैं। कोई भी कहीं भी किसी को भी कोई न्यूज़ नहीं है, तुक्का मार दिया जाता है कि फलाने हमने इससे बात किया उससे बात की, कुछ नहीं। आप भी बात करके देख लो ना, कौन क्या बताएगा, वो तो आपको बोलेगा कैलेंडर जारी है, अगर कोई नोटिस आएगा तो आपके वेबसाइट पे अपलोड कर दिया जाएगा, बस यही सारी बातें होती ना। तो आप लोग परेशान क्यों हो रहे हैं ये बताइए। परेशान होने का कोई रीजन ही नहीं है। आप किसी के बहकावे में मत आइए। आपका एक ही टारगेट होना चाहिए कि 26-27 को मेरा एग्जाम है, हम पूरी तरीके से तैयार हो रहे हैं या हो चुके हैं, ठीक है। आप जो सेट लगाते हैं, जो पढ़ाई करते हैं, उस पर जी जान से लगे रहिए। डेट आगे बढ़ जाता है तो आगे एग्जाम दीजिएगा, अगर 26-27 को होता है तो इस दिन आप तोड़ दीजिएगा क्वेश्चन सीट को, ठीक है। अब चलिए, अगर 26-27 को एग्जाम होता है तो आपका एडमिट कार्ड कब आएगा ये भी बताते हैं। 3-4 एग्जाम जो पिछले अभी जो लेटेस्ट में बीएसएससी लिया है उसमें सारे एडमिट कार्ड जो है एग्जाम डेट से 10 से 13 दिन पहले ये रिलीज करता है, ठीक है। इस अनुसार अगर आपका देखा जाए तो ये जो है 26 को अगर आपका एग्जाम होता है तो आपका जो एडमिट कार्ड है वो 13 से 16 के बीच में आपका आएगा, ठीक है। ये डेट भी अभी तक नहीं आया, अभी तो आज तो 6 ही तारीख है। इस अकॉर्डिंग देखा जाए तो अभी भी आपके पास 7 से 10 दिन है। 7 से 10 दिन पहले आप कैसे कह सकते हैं कि एग्जाम डेट आगे बढ़ेगा? लॉजिक वाली बात है ना भाई। और इसके बहकावे में रहिएगा तो आपका जीवन बर्बाद होने वाला है। आपको भी पता है कि एक कितने सालों के बाद ये वैकेंसी आई है, इस बार छूट गए तो फिर 5 साल 6 साल भूल ही जाइए, ठीक है ना। तो आप लोग इस पे लगे रहिए, 26-27 को आपका एकदम दिमाग में लेकर चलिए, एग्जाम डेट है। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, इस वीडियो पे मेरे वाले वीडियो देखने के बाद भी कुछ कमेंट करने महापुरुष लोग आएंगे कि जब तुझे पता ही नहीं है तो वीडियो क्यों बनाता है। भाई साहब आप लोग ना चमचागिरी छोड़ दीजिए, जो बड़े बड़े चैनल है ना उनका, कुछ एक चैनल वाले हैं जो हेलो दोस्तों, ये वाला जो ड्रामा जो चल रहा है ना, बम्पर वैकेंसी, आज एग्जाम डेट, खुशखबरी, ये सब छोड़ दीजिए, पढ़ाई पर ध्यान दीजिए भाई सब, तभी आपका रिजल्ट होगा, ठीक है। अभी तो 26-27 का ही डेट है और जब तक कोई भी ऑफिशियल न्यूज नहीं आता तब तक आपको कोई भी मानने की जरूरत नहीं कि हमारा डेट बढ़ गया, नहीं तो डेट के साथ साथ आपका रिजल्ट भी बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी आपका। अभी मान के चलिए 26-27, और आपका एडमिट कार्ड अगर 26-27 को होता है तो 13 से 16 के बीच में आपका एडमिट कार्ड आएगा, ये फाइनलाइज है, इसमें कोई दो राय नहीं है। हाँ, डेट आगे बढ़ता तो अलग बात है, और अगर डेट नहीं भी बढ़ता तो फिर भी डेट अगर बढ़ जाता है, सपोज मान लीजिए, वो भी नोटिस आपको 13 से 16 के बीच ही देखने को मिलेगा, इतना पहले नोटिस वोटिस नहीं देगा ये, ये भी आप मान के चलिए 10 तारीख के बाद ही कोई भी नोटिस आएगा। तो थोड़ा वेट कीजिए और पढ़ाई पे लगे रहिए, ऐसे नहीं कि वेट के चक्कर में सब कुछ छोड़ दिए, हाँ डेट तो बढ़ ही रहा है। कुछ महापुरुष लोग एकदम लाइव आ के समझा रहे हैं कि डेट तो बढ़ेगा, जनवरी में होगा, तो वो सब फलाने ढिमकाने में मत रहिए, एकदम 26-27 को माइंड में लेके चलिए, ठीक है। और जिनको कमेंट करना है फालतू बकवास वो करते रहिए, जिंदगी उसी में आपका निकल जाएगा। चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर एंड जय हिंद।